Hello dear students, welcome back to organized knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number 60 for class tenth, subject English है और ये worksheet आपके लिए सिक्स्थ ऑफ जनवरी 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है उसमें हम जो आपकी बुक है फर्स्ट फ्लाइट, उसका chapter 10 the sermon at Banaras, इसको हम पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए क्या दिया गया है आज की worksheet में। ये जो चैप्टर है आपका ये गौतम बुद्ध के बारे में है, आपने पहले भी सुना हुआ है, फाउंडर थे वो जो है बौद्ध धर्म के, तो उनके बारे में ये कंप्लीट चैप्टर है कि किस तरह से उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई, कैसे उन्होंने अपने जो घर बार है वो छोड़ा, कैसे जो शाही ठाट बाट होते हुए भी राजकुमार थे वो, उसके बावजूद भी उन्होंने ज्ञान की प्राप्ति के लिए अपना घर छोड़ा, ठीक है। उसके बाद उन्होंने जो है ज्ञान प्राप्त किया और लोगों को एक नया रास्ता जो है दिखाया, ठीक है। सो हम पहले पैसेज को रीड करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर हम करेंगे। सो देखिए, Gautam Buddha began life as a prince named Siddhartha Gautam. Gautam Buddha ने अपना जो जीवन है वो शुरुआत किया एज ए प्रिंस, ठीक है, राजकुमार थे वो, और सिद्धार्थ गौतम के नाम से, उनका नाम क्या था जब वो राजकुमार थे, Siddhartha Gautam, in northern India, ठीक है, नॉर्दर्न इंडिया में। At 12 he was sent away for schooling in the Hindu sacred scriptures. जब वो 12 साल के थे तो उन्हें जो है स्कूलिंग के लिए भेज दिया गया, जो भी हिंदू धर्म थे, भारतीय जो धार्मिक ग्रंथ थे उनका अध्ययन करने के लिए। And 4 years later he return home to marry a princess. 4 साल बाद जो है उनके क्या हुआ, 4 वर्ष बाद जब वो घर लौटे तो उनका जो है उनकी शादी कर दी गई प्रिंसेस के साथ, जिनका नाम यशोधरा था। दे हैड अ सन, उनका एक बेटा भी था। And lived for 10 years as befitted royalty, और लगभग 10 साल तक वो शाही ठाट बाट में वो रहे, जो है रहे। At about the age of 25, जब वो केवल 25 ईयर्स के थे, the prince heretofore shielded from the suffering of the world while out hunting chanced upon a sick man, then an aged man, then a funeral procession and finally a monk begging for alms. इसमें क्या दिया गया है कि 25 वर्ष तक जो है, 25 साल तक जो उनके फादर थे उन्होंने उसको क्या हुआ, सांसारिक जो दुख हैं उनसे उनको बचाए रखा, ठीक है। यानी उनके, उनको ये लगता था, जो गौतम बुद्ध थे उनके फादर ने उनको इतना प्रोटेक्ट किया था कि उनको ये लगता था जो पेन होता है, जो दुख होता है वो रियल नहीं होता, वो केवल एक इमेजिनेशन होती है, ठीक है। अब एक बार क्या हुआ कि वो जो है कहाँ जा रहे थे, वो शिकार पे जा रहे थे, वाइल आउट हंटिंग, शिकार पर जा रहे थे, तो रास्ते में उन्होंने एक बीमार आदमी को देखा, सिक मैन को देखा, फिर उन्होंने एक बूढ़े आदमी को देखा।
उसके बाद उन्होंने एक जो है फ्यूनरल प्रोसेशन यानी शव यात्रा, जो लोग मर जाते हैं उनको लेकर जाते हैं, तो वो यात्रा उन्होंने देखी। And finally a monk begging for alms, उसके बाद उन्होंने एक भीख मांगते हुए एक साधु को देखा। These sight so moved him, ये, ये जितनी भी उन्होंने दृश्य देखे उनसे जो है वो क्या हुए, एक तरह से वो बहुत ज़्यादा हर्ट हुए, उनको मतलब बहुत ज़्यादा पेन हुआ, दुख हुआ जब उन्होंने ये सारी चीज़ें देखी। और इन सारी चीज़ों ने उनको इतना मूव अप कर दिया that he had once went out into the world to seek enlightenment concerning the sorrow he had witness. ठीक है, और वो सब कुछ छोड़कर जो दुख उन्होंने देखे, एक ज्ञान की तलाश में, आध्यात्मिक ज्ञान की तलाश में वो जो है निकल पड़े। ठीक है, बहुत सालों तक जो है वो घूमते रहे और बाद में उन्होंने जो पेड़ था, पीपल का पेड़ था, उसके नीचे उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था मेडिटेशन करके। उसका नाम उन्होंने क्या रखा था, फिर बाद में उनका नाम जो है बोध ट्री यानी ज्ञान का पेड़ जो है उन्होंने उसका नाम रख दिया था। और उनका नाम भी फिर क्या पड़ा, बोध जो है उनका नाम पड़ गया था। उनको लोग भी बुद्ध कहने लगे थे। क्लियर। और बुद्ध ने जो अपना उपदेश दिया था, पहला उपदेश वो कहाँ दिया था, वो बनारस शहर में दिया था, गंगा नदी के क्या जो जगह है गंगा नदी के किनारे वहाँ पर दिया था। क्योंकि बनारस और गंगा नदी बहुत ही ज़्यादा होली रिवर मानी जाती है, स्केयर्ड रिवर मानी जाती है, और बनारस भी एक होली प्लेस माना जाता था, तो इसीलिए उन्होंने अपना पहला उपदेश जो है वो वहाँ पर दिया था। ठीक है, उसके बाद देखिए हु वाज, अब यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं आपको। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे और इन्हीं क्वेश्चन की हेल्प से ही हम थोड़ा-थोड़ा स्टोरी के बारे में भी जानेंगे। साथ ही साथ आप अपनी एनसीईआरटी बुक लेके एक साथ में ही इस स्टोरी को जो है आप, जो इनके बारे में जो स्टोरीज़ हैं, छोटी-छोटी स्टोरीज़ इनके बारे में फेमस हैं, किसा गौतमी की एक बहुत ही फेमस स्टोरी है, इसके अलावा छोटे-छोटे जो इनके बारे में दिया गया है वो सब आपको एनसीईआरटी बुक से आप जो है वहाँ से पढ़ोगे। ठीक है, तो एक साथ ही आप चैप्टर को अच्छे से समझ सकते हो, इनकी क्या टीचिंग्स थी वो सब आप समझ सकते हो। फर्स्ट क्वेश्चन है हु वाज सिद्धार्था। सिद्धार्था कौन था? Buddha was born as prince Siddhartha. जो बुद्ध जिन, ठीक है, बुद्ध जो है उनका जन्म हुआ था as a prince Siddhartha at Lumbini near Kapilavastu. Siddhartha Gautama was the founder of Buddhism who later known as Buddha. ठीक है, वो जो है बुद्धा जो थे उनके क्या थे, फाउंडर थे। सेकंड क्वेश्चन है what did he do at the age of twelve years. Twelve years के एज में उन्होंने क्या किया? At twelve he was sent away for schooling, schooling के लिए भेज दिए गए थे to get the knowledge about Hindu Hindu sacred scriptures. जो जो हिंदुओं के धर्म उपदेश होते हैं, ठीक है, उनके नॉलेज के लिए उनको स्कूलिंग के लिए भेज दिया गया था।
Now सी है, whom did he marry and how long did he live like royalty? So he got married with a princess and they had a son and lived for 10 years as befitted royalty. 10 साल तक उन्होंने बिल्कुल शाही जीवन जो है वो व्यतीत किया। Now D part is how do you know that he was unaware of worldly sorrows? कैसे आप कह सकते हो, कैसे आप जानते हो कि उनको जो है केवल, अ, जो सॉरो है, दुख है, उनके बारे में उनको नहीं पता था। So at about the age of 25, the prince shielded from the suffering of the world. Age of 25 तक जो है उनको, अ, जो संसार के दुख होते हैं उनसे एक तरह से बचे हुए थे। He understood that pain is not real. उनका मानना था कि पेन जो है वो रियल नहीं होता है। ठीक है, तो इनसे, ए, पॉइंट्स के हम कह सकते हैं कि he was unaware. Next is who all did he see on a hunting expedition one day. एक दिन वो जब शिकार पर जा रहे थे तो उन्होंने क्या देखा था? तो he saw a sick man, उन्होंने एक बीमार आदमी को देखा था, एन एज्ड मैन, एक बूढ़ा आदमी, and then a funeral procession, एक शव यात्रा को जाते हुए, and a monk begging for alms, एक मोंक को जो है भिक्षा मांगते हुए उन्होंने देखा था। एफ पार्ट रहेगा, what happened when he saw people suffering due to various reason. क्या हुआ था जब उन्होंने लोगों को जो है देखा अलग-अलग रीजन से सफ़र करते हुए, दुख झेलते हुए। He realize that the world is full of sorrow. उन्होंने, अ, महसूस किया कि वर्ल्ड जो है वो दुखों से भरा हुआ है। ही, ही टर्न्ड अ बेगर, वो एक भिखारी बन गए, ठीक है, मॉन्क बन गए, and went out to seek enlightenment, और ज्ञान की खोज में वो चले गए एनलाइटमेंट के लिए। जी पार्ट है, find a word from the passage that means the same as gaining knowledge and understanding. एक वर्ड आपको ढूंढना है पैसेज से जिसका मीनिंग होता है नॉलेज गेन करना, समझदार बनना, अंडरस्टैंडिंग इंक्रीज करना। The word is enlightenment. Enlightenment का मतलब होता है ज्ञान की खोज। Now let's move to the question number 2. How long did Siddhartha wander and why did he decide to sit under the peepal tree? Siddhartha जो है वो, अ, जो है कहाँ कहाँ घूमे, ठीक है, कितने समय तक वो घूमे, एंड पीपल ट्री के अंडर उन्होंने क्या डिसाइड किया। Siddhartha Gautama wandered for 7 years, 7 साल तक वो घूमे, and finally sat down under a peepal tree till he got enlightenment. और वो जब तक पीपल ट्री के नीचे बैठे रहे जब तक उनको ज्ञान नहीं मिल गया। क्वेश्चन नंबर 3 है, what name did he give to the peepal tree and why. उन्होंने पीपल ट्री को क्या नाम दिया था और क्यों नाम दिया था। After 7 days of enlightenment he rename the peepal tree as Bodhi tree. 7 दिन के एनलाइटमेंट के बाद उन्होंने उनको जो ट्री है उसको बोधि ट्री का नाम दिया, because the Buddha got wisdom under the tree. Because, uh, Buddha की जगह आप ही भी लिख सकते हो, because he got wisdom under the tree, इसीलिए उन्होंने उसको जो है वो नाम दिया था। ठीक है, ही लिखते हैं ना, because he got wisdom under the tree.
Now question number four जो आपको दिया गया है that is how did Siddhartha become the enlightened one. Siddhartha जो है वो किस तरह से ज्ञानी बन गए थे? One day seated beneath the Bodhi tree Siddhartha became deeply absorbed in meditation. एक दिन सिद्धार्था जो है बोधि ट्री के नीचे जब बैठे हुए थे तो मेडिटेशन में बिल्कुल डीपली एब्जॉर्ब हो गए and reflected on his experience of life. ठीक है, और एक तरह से उनको जो है लाइफ के जो एक्सपीरियंसेस हैं वो मिले and determine to penetrate its truth, और वो जो है उस सच्चाई को, को डिटरमाइन कर पाए। He finally achieve enlightenment and become the Buddha. उन्होंने फाइनली ज्ञान की प्राप्ति की, एनलाइटमेंट किया और वो बुद्धा बन गए। Now question number fifth is why did the Buddha give his first sermon at Banaras. Banaras में उन्होंने अपना फर्स्ट सरमन क्यों दिया? So Banaras is considered to be the most holy place on the bank of the sacred river Ganges. Banaras जो है उसको मोस्ट होली प्लेस कहा जाता है। गंगा जो रिवर है, जो पवित्र रिवर है, उसके किनारे है Banaras. Many people come here to get rid of their sorrows and suffering. बहुत लोग यहाँ पर अपने दुख दर्द दूर करने आते हैं and to repent for their sins, अपने पाप धोने आते हैं। So he choose to preach और his first sermon at Banaras. इसलिए उन्होंने बनारस को सबसे अपना पहला फर्स्ट सरमन उन्होंने वहाँ दिया। ठीक है, now let's move to the last question, which human suffering did he explain in his sermon. अपने सरमन में कौन से जो ह्यूमन सफरिंग्स हैं, कौन से जो लोगों की दुख दर्द हैं उन्होंने एक्सप्लेन किए। What did he say about it. ठीक है, उन्होंने इसके बारे में क्या कहा। He told that man can not get peace of mind by grieving. उन्होंने क्या कहा कि अगर आदमी जो है जब तक लालची रहेगा ना तब तक वो जो है उसे शांति नहीं मिल सकती। On the contrary his pain will be greater and his body will suffer. ठीक है, उसका, उसका पेन जो है वो बढ़ता जाएगा, उसकी बॉडी में सफरिंग बढ़ती जाएंगी अगर वो लालची रहेगा, वो चीज़ों की लालसा को नहीं छोड़ेगा। Death and suffering are the part and parcel of life. Death और सफरिंग जो है वो दोनों ही लाइफ के पार्ट हैं। No one can avoid the truth of life. और जीवन की ये सच्चाई, ठीक है, उसको कोई भी जो है उसको झुठला नहीं सकता है, ये सच है जीवन का। तो यहाँ से आप इसका आंसर लिख देंगे। सो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज की इंग्लिश की worksheet. आई होप सभी स्टूडेंट्स को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care and have a nice day.